नमस्कार, quick India चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि play store पे parental controls का ऑप्शन क्यों दिया गया है और उसको कैसे यूज करते हैं और इसे यूज करने से क्या क्या बेनिफिट है, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में play store को ओपन करना है। तो चलिए play store को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल आइकन का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे में एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक फैमिली का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको फिर से यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे में एक parental controls का ऑप्शन दिखेगा, अब आपको यहाँ पे इसको ऑन करना चाहते हैं तो आपको बता दें कि यह क्यों दिया गया है। अगर आप किसी भी बच्चे के माता पिता हैं और आप अपने बच्चे को फ़ोन दे देते हैं और वह play store से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने लगता है और उसको यूज करता है, आप चाहते हैं कि वो एप्लीकेशन यूज ना करे, वह डाउनलोड ना करे, तो यहाँ पर उसके लिए आप कंट्रोल लगा सकते हैं। तो इसको कंट्रोल कैसे लगा सकते हैं, तो सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऊपर में parental controls are of दिखेगा, तो ऑन करने के लिए यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको अपना पिन सेट कर लेना है। तो चलिए यहाँ से हम पिन सेट कर लेते हैं। यहाँ से पिन सेट करने के बाद यहाँ से आपका जो parental controls are on हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऐप एंड गेम दिया गया है और उसके नीचे फिल्म्स दिया गया है। तो यहाँ पर अगर आपका बच्चा कोई भी आपका फ़ोन ले लेता है, कोई भी ऐप या गेम डाउनलोड करने लगता है, तो उसके लिए अगर आप यहाँ पे लिमिट लगाना चाहते हैं तो सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रिलेटेड फॉर 3+ 7+, यहाँ पर जो सब जो रिलेटेड फॉर 3+ 7+ दिया गया है या एज दिया गया है, अगर आपका बच्चा 7 साल से नीचे का है तो यहाँ पर आप 7 साल तक के पर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद आपको अंडरस्टूड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से जो भी एप्लीकेशन 7 साल से ऊपर के लिए होगा वह अगर आपके play store पे सर्च किया जाएगा तो वहाँ पर वह ऐप नहीं आएगा, वह ऐप नहीं दिखेगा उस बच्चे को, तो वहाँ पर वह डाउनलोड नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर आपका बच्चा जितना साल का है उतने साल के लिए यहाँ पर आप लिमिट लगा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम 7 साल के लिए यहाँ पर लगा देते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम सेव पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ से सेव हो गया है। उसके बाद अगर आपका बच्चा कोई भी फिल्म देखने लगता है, यहाँ से कोई भी फिल्म डाउनलोड करने लगता है, या यहाँ पर कोई भी आप अमेजन play store पर कोई भी चीज़ का सब्सक्रिप्शन लिए हुए हैं और वह मूवी देखना चाहता है, आप वह अपने लिए रखे हुए हैं और वह मूवी देख लेता है, तो सिंपल आप उसके लिए भी यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको फिल्म्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हैं कि यू दिया गया है, यू ए दिया गया है, ए दिया गया है, एस दिया गया है। तो इसका मीनिंग आप play store पे सर्च कर सकते हैं, गूगल पे सर्च कर सकते हैं। उसके बाद इसका मीनिंग के अनुसार इसको सेट कर सकते हैं। तो सिंपल हम इसको इस तरह से रहने देते हैं। तो सेव पे इसको हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आपको जो भी सेट करना हो वो कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम सेव पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से हम बैक करते हैं।
और बैक करने के बाद यहाँ से चलिए हम फ्री फायर सर्च करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फ्री फायर नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पर जो फ्री फायर है वह 7+ से ऊपर के लिए है और यहाँ पर 7+ से नीचे के लिए नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरह से फ्री फायर हाइड हो गया है। तो इस तरह से आप अपने बच्चों के लिए पेरेंटल कंट्रोल्स ऑन कर सकते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि play store पे parental controls का ऑप्शन क्यों दिया गया है और उसको कैसे यूज करते हैं और उसे यूज करने से क्या क्या बेनिफिट है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।